लोग सिकायत करते हैं कि हम कितना भी कमाले लेकिन पैसा हमारे पास टिकता ही नहीं इसका जवाब जानने के लिए आपको मेरे साथ टाई हजार साल पीछे चलना होगा दुनिया के सबसे अमिर सहर बैबिलोन में आप पुछेंगे बैबिलोन ही क्यों? क्योंकि बैबिलोन अपने टाइम का सबसे अमिर सहर था और बैबिलोन का सबसे अमिर आदमी था अरकद वो इतना अमिर था कि खुब सारे खर्चे, आलिसान जिन्दगी और बहुत सारा दान देने के बावजुद भी उसकी दोलत दिन पर दिन बढ़ती ही जाती थी एक दिन उसके बचपन के दोस उससे मिलने आए और बोले अरकद, तुम बहुत लखी हो कि आज तुमारे पास इतना सारा पैसा है जबकि हम मुश्किल से दो वक्त की रोटी कमा पाते हैं तुम अच्छा खाना खाते हो, एक आलिसान महल में रहते हो, किमती कपडे और जवारात पहनते हो तब भी तुमारी दोलत कम नहीं होती, जबकि हम अच्छी चीजों के बारे में सोच भी नहीं सकते पर एक टाइम था अरकद, जब हम एक जे सही थे, एक ही स्कुल में पढ़ते थे, एक ही गेम खिलते थे, तब तुम हमसे बहतर नहीं थे और ना ही तुम में कोई एक्स्ट्रा हुनर था, हमने महनत भी सेम ही करी फिर बताओ अरकद, ऐसा तो तुमने क्या किया कि तुम इतने अमिर बन गए अरकद, क्या तुम हमें अपने अमिर बनने के राज बता सकते हो अरकद इतना अमिर होने के साथ साथ बहुत हंबल था इसलिए उसने अपने दोस्तों को 5 दिन तक पैसो के 5 राज बताए जो उसने खुद कई सालों पहले एक बहुती अमिर आदमी से सीखे थे जिसे वो आज तक फोलो करता आ रहा है अरकद ने अपने दोस्तों को पहले दिन जो सिक्रेट बताया वो था पेई और सेल्फ फरस्ट अब आप सोच रहे होंगे जो सैलेरी हमें मिलती है या बिजनेस में हम जो पैसा कमाते हैं वो हम खुद परी तो खर्च करते हैं पर दोस्तों खुद को पैई करने का मतलब ये नहीं है कि आप अपने सारे पैसे खर्च कर दो यहां खुद को पैई करने का मतलब है अपनी कमाई का 10% अपनी सेविंग में डालना हर महीने सैलेरी मिलते ही हम कपड़े खरीते हैं, बिल्स भरते हैं, रेस्टोरेंट जाते हैं मतलब हम अपनी कमाई सब लोगों में बांट देते हैं सिवाए खुद के अरकत बताता है कि इंसान चाहें 10,000 कमा रहा हो या 10,000,000 उसे अपनी कमाई का दस्वा हिस्सा कमाई मिलते ही सेव कर लेना चाहिए और ऐसा उसे तब से सुरू कर देना चाहिए जब से वो कमाना सुरू कर दे जितना जल्दी उतना अच्छा आप जो एक हिस्सा सेव करते हो उसको सही जग इन्वेस्ट करके उस एक हिस्से से बहुत सारा और पैसा बनाया जा सकता है इतना पैसा कि आप जितना मर्जी खर्च करे आपका एकाउंट कभी खाली ना हो पर कहीं लोग कहते हैं कि ये 10% सेव करना बहुती मुश्किल है इतना पैसा तो बचता ही नहीं वेल इसका जवाब है अरकत के सेकंड प्रिंसिपल में जो है लीव बिलो योर मिन्स मेरा एक दोस्त हर 6 माइने में अपनी गाड़ी बदल देता है उसका मानना है कि वो इस तरह से लेटेस्ट टेकनोलोजी का यूज कर रहा है जबकि लोन की एमाई उसे हमेंसा परेसान करती है हमें अपनी जरूरत और इच्छाओं के बीच फर्क समझना चाहिए ज्यादतर लोग पारकिंसिंस लोगा सिकार होते हैं जो कहता है कि हमारी कमाई के हिसाब से हमारे खर्चे मेच हो जाते हैं अगर आप अपनी खर्चों और लाइफस्टाल के बारे में सोचना सुरू करें तो आपको कुछ ऐसे खर्च जरूर मिल जाएंगे जिसे पूरी तरह से खतम या कम किया जा सकता है जब हमारी सैलेरी 20,000 होती है तब हमारा घर ठीक से चल जाता है और हम सोचते हैं कि जब हमारी सैलेरी 50,000 होगी तब हम सेविंग करेंगे लेकिन जब हमारी सैलेरी बढ़कर 50,000 होती है तब भी हम सेविंग्स नहीं करबाते इसका reason है जिस proportion में हमारी salary बढ़ती है उसी proportion में हमारे खर्चे भी बढ़ जाते है इसलिए पैसो को manage करने का सबसे best तरीका है हर मेहने budget बनाना जिससे आप अपनी need और wants को आसानी से पहचान पाऊगे उसके बाद अरकद ने अपने दोस्तों को तीसरा लोग बताया कि make your money work for you अपनी income का 10% save करना केवल सुरुआत है सिर्फ saving करके कोई अमिर नहीं बन चकता आपको अपनी saving से काम करवाना होगा यानि कि उसे invest करना होगा अरकद अपने दोस्तों को कहता है कि जब आप एक gold coin save करते हो तो उसे आपका गुलाम बनाओ जो आपके लिए काम करके आपको और copper के सिक्के बना कर दे जिन्हें आप फिर से काम पे लगाओ जो आपको और सिक्के देंगे यानि अपनी savings को invest करो और उस investment के profit को भी फिर से invest करते जाओ आप investing में जितना ज्यादा अच्छे होगे आपकी दोलत उतनी ही तेजी से बढ़ेगी ऐसा करने से कुछ सालों के बाद आपकी कहीं सारी investment होगी और आपके पास कहीं तरीकों से पैसा आ रहा होगा चोथे दिन अरकद ने अपने दोस्तों को investment का एक बहुत ही important low बताया जो था protect your capital Babylon सहर कहीं सालों तक अमिर इसलिए बना रहा क्योंकि उसने अपने पूरे सहर को बड़ी बड़ी दिवारों से protect किया हुआ था Similarly अरकद कहता है कि investment का सबसे पहला और important rule है अपने principal amount की safety अगर आपके लगाए गए पैसे ही डूब जाने का खत्रा हो तो ज्यादा कमाई की लालच में कभी नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि high risk, high profit कभी-कभी high loss भी करवा सकता है इसलिए over confidence में आके अपना पैसा कहीं ऐसी जगए invest मत कर दे जहां उसके डूब जाने का खत्रा हो आपकी saving आपका treasure है जिसे आपको हर प्रकार के नुकसान से बचाना चाहिए intelligent investor Warren Buffett कहते है कि investment का first rule है never lose money और अरकद भी अपने दोस्तों को वही कहता है कि अपनी saving सिर्फ एसी जगह invest करो जहां पे आपकी principal amount safe रहे और पांचवे दिन अरकद ने पांचवालों बताते हुए अपने दोस्तों से कहा कि increase your ability to earn अरकद कहता है कि जिसके पास ज्यादा wisdom होगी वो ज्यादा पैसे कमाएगा इसलिए information को wisdom में convert करना सीखो कई सालों बाद जब अरकद भूडा होने लगा तो उसने अपने बेटे नोमसिर को बुलाया और कहा कि मेरे मरने के बाद अगर तुम मेरी जाइदाद चाहते हो तो तुमें अपनी योगियता साबित करनी होगी उसने नोमसिर को सोने से भरा एक बेग और एक लेटर दिया जिस पर five loads of gold लिखे थे नोमसिर निनेवा नाम के सहर में पैसा कमाने के लिए गया वहाँ उसे दो आदमी मिले उन्होंने बताया कि निनेवा में एक मर्चंट के पास एक बहुत अच्छा घोड़ा है जो कभी नहीं हार था उस पर पैसे लगाओगे तो बहुत पैसे जीच जाओगे नोमसिर ने घोड़े पर पैसे लगाए और हार गया बाद में पता चला कि वो दोनों आदमी घोड़े वाले के साथ मिल कर नए और अमेर लोगों को लूटते थे फिर एक दिन एक आदमी ने बताया कि एक दुकान का मालिक मर गया है उसकी दुकान बहुत सस्ते में बिक रही है उसको खरीद लोगे तो काफी मुनाफा होगा नोमसिर ने वो दुकान खरीद ली लेकिन दुकान चलाने का कोई experience ना होने के कारण उसको काफी नुकसान हुआ और उसके पास कुछ भी पैसा नहीं बचा फिर एक दिन उसने वो letter देखा जिस पे अरकत ने 5 laws of gold लिख कर दिये थे उसमें लिखा था कि अपनी earning का दसवा हिसा future के लिए बचा के रखो अपनी saving को बुद्धिमता के साथ काम पर लगाओ कैवल expert और बुद्धिमान व्यक्ति से ही advise लो जिस business की समझ ना हो उसमें invest मत करो ज्यादा कमाने के चकर में ज्यादा रिस्की और gambling वाले business में मत पढ़ो नॉमसिर ने सोचा कि अगर वो इस letter को पहले पढ़ता तो अपने पैसे नहीं गवा था लेकिन letter पढ़ने के बाद नॉमसिर ने मैनत के साथ काम करना सुरू किया पहले उसने कुछ copper के सिक्के बचाना start किया उसने अपने खर्चे काफी कम कर दिये एक दिन एक आदमी ने उसे investment का proposal दिया पर नॉमसिर ने कहा कि वो अपने पैसे पहले ही गवा चुका है अब वो और पैसे खोना नहीं चाहता तब उस आदमी ने अपना प्लान बताया कि किल्ले की दिवारे लगबग बन चुकी है और कुछी दिनों में राजा को गेट के लिए ब्रोंज की जरूरत होगी हम दूसरे सेट से ब्रोंज ला कर इकटा कर लेते हैं और राजा को अच्छी कीमत पर बेच देंगे अगर राजा ने हमसे नहीं खरीदा तब भी हमारे पास ब्रोंज होगा उसको हम मार्केट में बेच कर भी प्रोफिट कमा लेंगे नॉमसिर ने थर्ड लों के बारे में सोचा और अपना पैसा दे दिया जैसा उसने सोचा था वैसा ही हुआ उस बिजनस में उनको काफी मुनाफ़ा हुआ नॉमसिर ने कुछ ऐसे ही प्लानिंग करके कई और बिजनस किये और काफी पैसा कमा लिया कुछ सालों के बाद वो अरकत के पास वापस लोटा और अपनी कहानी सुनाई उसने अरकत से कहा पेता जी मैं आपको सोने से बराएक बेग देता हूँ जो आपने मुझे दिया था और दो बेग सोना ओर देता हूँ उस लेटर के लिए जो आपने मुझे दिया था क्योंकि उस विस्डम के बिना पैसा नहीं कमाया जा सकता अरकत ने नॉमसिर को गले लगा लिया और कहा अब तुम सही मायने में मेरी दोलत के हगदार हो इस तरह अरकत ने अपने दोस्तों से लेकर अपने बेटे को पैसे के प्रिंसिपल सिखाए कुछ साल बाद बेबिलोन के राजा चिंता में थे और अपने मंत्रियों से कहने लगे कि इस सहर में क्यों इतने ज्यादा लोग गरीब है हमारे सहर में वैसे पैसों की कोई कमी नहीं है लेकिन फिर भी क्यों इन लोगों के पास पैसे नहीं टिकते मंत्रियों ने कहा महराज लोगों में पैसों की समझ कम है क्या हम अरकद की मद प्रस्ताव को मंजूर किया और बहुत से लोगों को एक बहुत बड़े होल में इकटा किया और कहा कि दोस्तो मेरे सारे एक्सपिरियंस को मिला कर मैंने पैसो की प्रॉबलिम से बाहर आने के पांच प्रिंसिपल्स तयार किये हैं ध्यान से सुनना पहला नियम अपनी पर्स को बढ़ा करो हर दस सिकों में से सिर्फ नो सिक्के ही खर्च करो दूसरा अपनी आदतों को समझो और देखो कि आप कहां बेफिजुल खर्चे कर रहे हो और उससे बचो तीसरा पैसो को काम पर लगाओ तुमने पैसा सेव कर लिया है और खर्चा भी कम हो गया है तो अब इन् करो अपने पैसो को चोथा अपने पैसो को प्रोटेक्ट करो इन्वेस्ट करना मतलब यह नहीं कि आप कहीं भी बिना सोचे समझे पैसा लगा दो पूरा रिसर्च करो और तभी आगे वड़ो पांचवा और आखरेनियम अपनी कमाने की एबिलिटी बढ़ाओ क्योंकि जित यही किया और देखते ही देखते बैबिलोन दुनिया का सबसे अमिर सहर बन गया